हेलो welcome guys, कैसे आप सब लोग। मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं किंग इनफील्ड यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ExtendedWarranty के बारे में। ExtendedWarranty आपको लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, क्या क्या प्लान्स आते हैं, क्या कवरेज मिलता है आपको और कितने प्राइस की आती है, सारी डिटेलिंग इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और गाइस मेरे इतने एफर्ट्स के लिए एक लाइक तो बनता है, तो लाइक कर दें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात करते हैं वारंटी के बारे में। यहाँ पे अगर आप Royal Enfield की कोई भी बाइक खरीदते हो तो उसके साथ दो साल की वारंटी आपको फ्री मिलती है, यानी कि स्टैंडर्ड मिलती है। बट अगर आप चाहते हो कि दो साल से और एक्स्ट्रा मैं अपनी वारंटी को इंक्रीज़ कर लूँ, एक्सटेंड कर लूँ, तो यहाँ पे ExtendedWarranty की फैसिलिटी आपको दी गई है। बट गाइस यहाँ पे ExtendedWarranty के प्लान्स आते हैं, तो मैं आप लोग को प्लान एक मिनट बता देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे ExtendedWarranty के तीन प्लान्स आते हैं, जो कि Ride sure Extended Warranty के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे गाइस पहला प्लान है बेसिक राइड श्योर बेसिक, दूसरा प्लान है राइड श्योर बेसिक प्लस और तीसरा प्लान है राइड श्योर प्रीमियम। तो गाइस यहाँ पे तीनों में अलग-अलग फैसिलिटी आपको मिलती है। सबसे पहले बात करते हैं बेसिक की। तो गाइस बेसिक में आपको ExtendedWarranty टू इयर्स की मिलती है, यानी कि दो साल तो आपको फ्री मिलते ही है, प्लस दो साल आपको फ्री मिल जाती है ExtendedWarranty, उसके साथ आपको कुछ भी नहीं मिलता है। दूसरा जो प्लान है गाइस बेसिक प्लस, उसके अंदर आपको चार साल की ExtendedWarranty तो मिलती है, साथ ही साथ आपको तीन साल की रोड साइड असिस्टेंस मिल जाती है, यानी कि guys second year, third year, fourth year, यानी कि फर्स्ट ईयर को छोड़ के बाकी जो तीन साल बचते हैं उसमें आपको रोड साइड की असिस्टेंस मिलती है। अब ये रोड साइड असिस्टेंस क्या होता है गाइस, अगर आप कहीं बाइक चलाते चलाते आपके बीच में कहीं बाइक ख़राब हो गई, अननाउन जगह पे, अननाउन रोड पे, मतलब आपकी बाइक कहीं पे बीच, बीच में ख़राब हो गई, तो आप Royal Enfield को कॉल करके उनके मैकेनिक को बुलवा सकते हो और वो आपकी हेल्प करेंगे। तो ये रोड साइड असिस्टेंस का काम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो तीसरा प्लान है गाइस वो है ride sure premium. Ride sure premium में गाइस आपको मिलते हैं ऑल केबल्स, यानी कि क्लच केबल हो गए, एक्सेलरेशन केबल हो गए, ब्रेक पैड्स और ब्रेक शू आपको मिलेंगे जब भी आपके वो ख़राब हो जाते हैं। तो, तो ये टोटल तीन प्लान्स आते हैं गाइस, ठीक है। तो गाइस इसकी प्राइस की भी बात करते हैं बाद में, अभी बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। तो गाइस एलिजिबिलिटी में सबसे पहले आता है कि आपको ये ऑथोराइज डीलर से ही खरीदना पड़ेगा, यानी कि शोरूम से ही खरीदना पड़ेगा। दूसरा है गाइस आपको अपनी मोटरसाइकिल की सर्विसिंग एज पर रिकमेंडेशन ही करवाना पड़ेगा, जो भी शेड्यूल उन्होंने बना रखा है उसके हिसाब से, जो भी टाइम है उसके हिसाब से आपको अपना मोटरसाइकिल सर्विस करवाना है। तीसरा है गाइस यहाँ पे आपको अपने बाइक के अंदर कोई भी अगर प्रॉब्लम दिखती है, कोई भी दिक्कत आपको नज़र आती है, तो वो आपको तीन दिन के अंदर ही बताना है, ठीक है। अगर तीन दिन से ज़्यादा हो जाएगा, दस दिन पाँच दिन हो गए, तो शायद वो आपके वारंटी को क्लेम ना करे। तो यहाँ पे अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है बाइक में तो आपको तीन दिन के अंदर जाके Royal Enfield के शोरूम में इन्फॉर्म करना होता है। तो ये इसकी एलिजिबिलिटी हो गई। तो गाइस अब बात करते हैं यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन के। तो गाइस आप देख सकते हैं टर्म एंड कंडीशन में बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मैं एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो गाइस अगर किसी को डिटेल में पढ़ना है तो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको ऊपर से आपको सब कुछ बता देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन में पहली चीज़ है, आपको एक्सटर्नली डैमेज का कवरेज नहीं मिलेगा। अगर आप एक्सीडेंट कर लेते हो, बाइक गिर जाता है, कुछ भी होता है, एक्सटर्नल डैमेज जो भी होता है उसका कवरेज आपको नहीं मिलेगा।
उसके बाद गाइस जो मेंटेनेंस पार्ट होता है, जैसे कि ऑयल हो गया, ऑयल फिल्टर हो गया, ये सब चीज़ आपको कवरेज नहीं मिलेगी, इसको आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। तीसरा है गाइस यहाँ पे जो नॉर्मल वेयर एंड टेयर्स होता है, जो कि बाइक के एज के हिसाब से बाइक दो साल चार साल पुरानी हो गई है, कलर फेड होने लगा है, तो गाइस ये सब चीज़ की भी आपको कवरेज नहीं मिलेगी। और गाइस जो यहाँ पे चौथा पॉइंट है दिया है कि अगर आपके लैक ऑफ सर्विसिंग की वजह से कोई भी बाइक में इशू आती है, यानी कि आपकी सर्विस के टाइम पूरी हो गई या आप लापरवाही में बाइक को छोड़ दिए हो, कोई भी प्रॉब्लम आ गई, तो उस सिचुएशन में भी गाइस आपको वारंटी क्लेम नहीं मिलेगी, चाहे आप कोई भी प्लान ले लो। तो ये इसकी टर्म एंड कंडीशंस हो गई। तो गाइस अगर बात करें कवरेज की कि इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा, तो गाइस इंटरनली पार्ट्स जैसे कि आपके इंजन के अंदर कुछ ख़राब हो गया, इंजन सीज हो गया, फ्यूल इंजेक्शन ख़राब हो गया, ईसीयू ख़राब हो गया, मतलब कोई भी ऐसा इंटरनली पार्ट जो मतलब अपने आप ख़राब हो गया, तो वो चीज़ की कवरेज आपको इसके अंदर मिलेगी।
तो गाइस अब बात करते हैं प्राइस के बारे में। तो गाइस यहाँ पे तीनों प्लान्स के अलग अलग प्राइस है। यहाँ पे बेसिक की प्राइस है 350 सीसी के लिए वो है इक्कीस सौ पचास रुपये इंक्लूडिंग जीएसटी, अठारह परसेंट की जीएसटी लगा के इक्कीस सौ पचास रुपये बेसिक की प्राइस है। दूसरी प्राइस बेसिक प्लस की गाइस है थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड यानी कि थर्टी वन हंड्रेड। तो गाइस यहाँ पे प्रीमियम के दो प्राइस है, पहला है रियर डिस्क के जिसकी प्राइस है फिफ्टी थ्री हंड्रेड और दूसरा है रियर ड्रम के, मतलब कि रियर टाइम में अगर आपको ड्रम ब्रेक है तो उसके सिक्स थाउजेंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपको प्राइस पड़ेगी। तो ये टोटल प्राइस हो गए तीनों प्लान्स के। तो गाइस अब बात करते हैं कि यहाँ पे आपको Extended Warranty लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। तो गाइस यहाँ पे अगर आप लोग बाइक को लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हो, चार साल पाँच साल आपको बाइक रखना है, तो आप Extended Warranty लो और प्रीमियम प्लान ही लेना गाइस, क्योंकि उसके अंदर आपको acceleration wire, clutch wire, brake pad और ब्रेक शू आपको मिल जाएंगे जब भी आपके वो ख़राब होते हैं तब। बट गाइस अगर आपको बाइक को लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रखना है, आप बाइक हर साल चेंज करते हो, एक साल दो साल चला कर चेंज कर लेते हो, तो आपके लिए Extended Warranty कोई ज़्यादा ज़रूरत की चीज़ नहीं है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये डिटेल वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।